जय सिया राम दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल prettycorner में।
और आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि सकट चौथ की कथा सुनने के बाद आप सूरज को अर्घ किस तरह से दे सकते हैं और आपको अर्घ देते समय क्या बोलना चाहिए। तो देखिए, जहां से भी आपको अच्छे से सूर्य देवता के दर्शन हो, अपनी बालकनी से, छत से, आप वहां जाके अर्घ दे सकते हैं। और कभी-कभी ऐसा होता है किसी किसी दिन पे मौसम खराब होता है तो हमें जो है ना हमारे सूर्य देवता दिखते ही नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है। उस केस में आप ना पूरब की दिशा की तरफ मुंह करके जल अर्पण कर सकते हैं, क्योंकि देखिए सूर्य देवता अगर नहीं निकलेंगे तो हमारा जो है ना दिन ही नहीं होगा। वो होते तो हैं लेकिन बस बादलों में हमें दिखते नहीं है। पर आप ये याद रखिएगा, जब भी आप अर्घ देते हैं सूरज को या चंद्रमा को, तो उस जल पे से कोई उला के नहीं, यानी कि उस जल को ना टापना नहीं चाहिए। तो आप या तो कच्चे में जल दें या फिर आप ऐसी जगह पे जाके दें कि वहां पे फिर कोई जाए ना थोड़ी देर, और या फिर आप ना इस तरीके से कोई बर्तन रख लें नीचे, थाली वगैरह, और उसमें जल दें आप। तो देखिए, आप सूर्य भगवान को जल अर्पण करने के लिए तांबे का ही लोटा लें, हो सके तो, नहीं है तो फिर आप स्टील का या पीतल का ले सकते हैं, लेकिन तांबे का लोटा बहुत अच्छा रहता है। और ऐसा कहा जाता है कि हमेशा सूर्य भगवान को तांबे के लोटे में ही जल अर्पण करना चाहिए, बहुत अच्छा रहता है। और इसी में आप थोड़ी सी रोली, थोड़ी सी हल्दी डाल लीजिए और साथ में आप कुछ मीठा डाल लीजिएगा, गुड़ डाल सकते हैं, तिलकुट डाल सकते हैं सकट चौथ वाले दिन। तो इस तरीके से देखिए आप सब कुछ डाल लीजिएगा। और उसके बाद अगर आपके पास चांदी का छल्ला है तो आप ज़रूर लीजिएगा सूर्य भगवान को अर्घ देते समय। हमेशा जब चंद्रमा और सूर्य को अर्घ दिया जाता है तो इस तरीके का जो चांदी का छल्ला होता है वो पहन लेना चाहिए। नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर है तो आपको ज़रूर पहनना चाहिए। तो देखिए, मैंने यहाँ पे ये चांदी का छल्ला ले लिया है और उसके बाद आप इसे इस तरीके से उंगली में पहन ले और उसके बाद दूसरे हाथ से आप जो है ना अपने हाथ के ऊपर जल डालें इस तरीके से। और जल देते समय आपको बोलना है, हरे बांस की छाबड़ी गल मोतियन का हार, चांद सूरज को अर्घ देऊं जिए मेरे भाई भरतार, आक टले मेरे सासरे ढाक तले नंदसार, पीहर सासरो ऐसो बसे जैसे कीड़ी को सो नाल। देखिए, मैं एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ। हरे बांस की छाबड़ी गल मोतियन का हार, चांद सूरज को अर्घ देऊं जिए मेरे भाई भरतार, आक तले मेरे सासरे ढाक तले नंदसार, पीहर सासरो ऐसो बसे जैसे कीड़ी को सो नाल। उसके बाद आप वहीं खड़े होकर परिक्रमा कर लीजिएगा इस तरीके से सूर्य भगवान की, और चुचकार लीजिएगा जो आपने जल दिया है। और उसके बाद अपनी सास के, नंद के, बड़ों के पैर छू लीजिएगा। तो इस तरह से आप कोई भी कथा कहानी सुन के सूर्य भगवान को जल अर्पण कर सकते हैं। और सकट चौथ की सभी वीडियोस, उद्यापन करने की, बायना निकालने की, कथा सुनने की सभी मेरे चैनल पे हैं, उन्हें भी जरूर देखें एक बार। और अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय सिया राम।